दोस्तों, पिछले कुछ सालों से हमने देखा है कि सरकार इलेक्ट्रॉनिक manufacturing सेक्टर से जुड़े हुए कई बड़े अहम फैसले ले चुकी है, जैसे कि कुछ कंपनीज को रिस्ट्रिक्ट करना, कुछ manufacturing को यहाँ पर बूस्ट देना। उसके अलावा अगर बात करें डिजिटल स्पेस के अंदर भी ऐप्स वगैरह को बैन करने जैसे फैसले हमने देखे हैं। अब यहाँ पर इसी कड़ी में आगे एक और फैसला देखने को मिला है। यहाँ पर सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स खास तौर पर जैसे टैबलेट, laptops, इनके इंपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है। तो आखिर ये पूरा मामला क्या है, क्यों ऐसे सरकार कदम उठा रही है, यहां पर जानेंगे। आप सभी का स्वागत है UPSC Unstoppable में, आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों यहां पर हम आगे बढ़ते हैं और अगर अपने एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो हमें यहां पर देखने को मिलता है कि मेंस 2017 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है यहां पर manufacturing सेक्टर के ऊपर। और आज का जो ये सरकार ने कदम उठाया है जिसके अंदर laptops और tablets के इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट किया है, सरकार का यहां पर कहना है कि ये सिक्योरिटी कंसर्न्स और साथ से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये डायरेक्टली हमारे जो डोमेस्टिक manufacturing है उसको भी बूस्ट करेगा। ठीक है, तो दोनों ही टारगेट यहां पर अचीव करने की कोशिश है कि सिक्योरिटी कंसर्न्स को भी एड्रेस करें, साथ में manufacturing जो है डोमेस्टिक उसको भी बढ़ाएं। तो डोमेस्टिक manufacturing से जुड़ा हुआ इस तरह से एक पेपर क्वेश्चन में आ सकता है। और सरकार बहुत एम्बिशियसली और एग्रेसिवली आगे बढ़ रही है इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर की जहां तक बात है, तो एग्जाम में कभी भी स्पेसिफिकली क्वेश्चन आ सकता है इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के ऊपर और उसमें हो रही india की डेवलपमेंट्स, सरकार की स्कीम्स और manufacturing सेक्टर को लिंक करके उससे पूछ सकता है। यहां पर UPSC प्रीलिम्स 2012 के अंदर भी क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि यहां पर बात करता है कि भाई कहता है रिसेंट पॉलिसी इनिशिएटिव्स गवर्नमेंट के manufacturing सेक्टर से जुड़े हुए कौन से इनमें से इनिशिएटिव हैं, वो यहां पे बात करने हैं। और आज का जो टॉपिक है वो भी इलेक्ट्रॉनिक manufacturing को बूस्ट देने वाला, आत्मनिर्भर भारत को बूस्ट देने वाला टॉपिक है, इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। कहता है कि यहां पर जीएस पेपर थ्री से डायरेक्टली लिंक्ड है, ठीक है, और हमारी इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी से, साथ में यहां पर इंडियन इकोनॉमी प्लानिंग और ऐसे मुद्दों से जुड़ा हुआ है। पूरा हमारा जो चर्चा का विषय यहां पर इस पूरी वीडियो के अंदर रहने वाला है। इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है इंपोर्ट पर laptops के, आखिर ये क्या है, साथ में यहां पर रीजन क्या है इन रिस्ट्रिक्शंस को लगाने का, उसके अलावा कि भाई india की डिपेंडेंस कितनी है china के ऊपर, क्योंकि ये जो रिस्ट्रिक्शन लगी है इसमें india china ट्रेड पर बहुत बड़ा रोल इसमें इसका आने वाला है। उसके अलावा india का जो इलेक्ट्रॉनिक manufacturing सेक्टर है उसका क्या स्टेटस चल रहा है, ठीक है। उसके अलावा यहां पर देखेंगे कि भाई डब्ल्यूटीओ जो रूल्स हैं क्या ये कहीं बीच में तो नहीं आते अगर हम इस तरह की कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं। उसके अलावा यहां पर बात करें तो गवर्नमेंट ने बूस्ट देने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक manufacturing को बूस्ट देने के लिए सरकार ने कौन से कदम उठाए हैं वो यहां पर हम देखेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक सिंपल क्वेश्चन का जवाब देंगे। ये आंकड़ा आपको हमेशा पता होना चाहिए, दो के पहाड़े की तरह। कहता है कि विच, यहाँ पे इनमें से कौन सा सही ऑप्शन है जो कि ये बताता है कि manufacturing सेक्टर का भारत के जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो बताएंगे, इसका जवाब मैं वीडियो के एंड में आपको दूंगा, आप पॉज करके इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। manufacturing सेक्टर का भारत की जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है। अब अगर यहां पर बात करें, ये जो रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है, सरकार ने सिर्फ laptops पर नहीं लगाया है, laptops, पाम टॉप्स, उसके अलावा साथ में आपको सर्वर्स पे, ठीक है, सर्वर्स के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगती हुई नजर आएगी, ठीक है। सर्वर्स के ऊपर, computers के ऊपर, प्रोसेसर्स के ऊपर यहां पर आपको रिस्ट्रिक्शन लगती हुई नजर आएगी, सिर्फ laptop को टारगेट नहीं किया गया है। उसके अलावा यहां पर कहता है कि भाई ये जो रिस्ट्रिक्शन है ये इमीडिएट इफेक्ट से लागू कर दी गई है director general of foreign trade के द्वारा, ठीक है। और यहां पर कहता है कि जो इंपोर्ट होंगे कुछ आइटम्स के लिए, अब आपको अगर इंपोर्ट करना है तो आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, यानी कि यहां पर यह बैन नहीं किया है laptop का इंपोर्ट। इस चीज से बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करेंगे खुद को कि सरकार ने laptops वगैरह का जो इंपोर्ट है इसको बैन कर दिया है। इसको सरकार ने बैन नहीं किया है, सरकार ने इसके इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट करा है। अब आप खुले तौर पर एकदम से किसी किसी भी चीज को या फिर कोई मैन्युफैक्चरर इस चीज को नहीं मंगा सकता है, या फिर कोई सेलर एकदम से बल्क में नहीं मंगा सकता है laptops, पाम टॉप्स वगैरह या फिर सर्वर्स। यहां पर जरूरत होगी एक लाइसेंस लेने की, तो लाइसेंस लेना होगा तब आप मंगाएंगे, इन सभी चीजों को भारत के अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके अलावा टारगेट क्या है, क्यों जरूरी है ये रिस्ट्रिक्ट करना, ये रिस्ट्रिक्शन क्यों सरकार ने लगाई? दरअसल सरकार डोमेस्टिक manufacturing को बूस्ट देना चाहती है आत्मनिर्भर भारत के अंदर, आपको पता है। उसके अलावा हमारा टारगेट भी है 2026 तक 300 बिलियन डॉलर की हमें manufacturing इंडस्ट्री इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की भारत के अंदर बनानी है। उसके अलावा यहां पर सिक्योरिटी कंसर्न्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि ये जब इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगेगी तो यहां पर सबसे ज्यादा जो इफेक्ट पड़ेगा china से होने वाले इंपोर्ट पर पड़ेगा। और china एक सिक्योरिटी कंसर्न सभी देशों के लिए रहा है जिनको भी china इलेक्ट्रॉनिक आइटम एक्सपोर्ट करता है। यहां पर अगर बात करें, ये india को अपना खुद का हार्डवेयर बनाने के में मदद करेगा, ठीक है, डोमेस्टिक लेवल पर। साथ में यहां पर ट्रस्टेड पार्टनर्स जो होंगे उनसे ही india इंपोर्ट करेगा। india की आप ये कह सकते हैं नेशनल सिक्योरिटी को और टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री को ध्यान में रखते हुए सरकार 2020 के अंदर एक तरह की नोटिफिकेशन लेकर आई थी, जिसमें सरकार ने कुछ कंट्रीज जो हैं उनको ट्रस्टेड पार्टनर और नॉन ट्रस्टेड पार्टनर्स की लिस्ट में डाला, जिस जहां से india इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को इंपोर्ट करती है। उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि कुछ Chinese कंपनीज हैं जो कि ट्रस्टेड पार्टनर्स की कैटेगरी में नहीं आती है। तो यहाँ पर यहाँ पर हेल्प मिलेगी इस रिस्ट्रिक्शन के बाद कि हम अपने डिवाइसेस वहीं से मंगाए जो कि ट्रस्टेड पार्टनर की कैटेगरी के अंदर आते हैं। ठीक है, चलिए अगर सिक्योरिटी कंसर्न्स की बात की जाए तो अभी हमने एक वीडियो कुछ ही दिन पहले कवर की है जो कि ये बताता है कि किस तरह से यूएस के अंदर हड़कंप मच गया और यूएस को पूरा अंदाजा इस तरह से डर है यूएस को कि china ने उनके पूरे सिस्टम में, कम्युनिकेशन सिस्टम में, मिलिट्री सिस्टम के अंदर एक वायरस को इम्प्लांट कर दिया है, वायरस को इम्प्लांट कर दिया है और वो कभी भी उसको इस्तेमाल कर सकता है अमेरिका के लिए सिक्योरिटी कंसर्न्स खड़े करने के लिए, अमेरिका के कम्युनिकेशन को ठप करने के लिए, अमेरिका के जो मेजर क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए china इस्तेमाल कर सकता है। तो ऐसी कुछ चीज भारत में भी कल को चल के हो सकती है अगर हम Chinese डिवाइसेस, Chinese सॉफ्टवेयर पर बहुत ज़्यादा रिलाई करते हैं, क्योंकि china बदनाम है पूरी दुनिया में अपने डिवाइसेस, अपनी कंपनीज और अपने इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के थ्रू अलग-अलग देशों में सर्वेलेंस करने के लिए। तो ये बहुत पॉसिबल है कि भारत के अंदर भी हो सकता है। और ऐसी न्यूज़ थी, भारत ने सिक्योरिटी कंसर्न्स को ध्यान में रखते हुए क्या पहले कभी कदम उठाए हैं ऐसे? तो जी हाँ, बिल्कुल भारत ने, अगर आपको याद होगा तो 2020 में भारत ने 150 Chinese ऐप्स को बैन करा था और अभी हाल ही के कुछ दिनों में पिछले साल भी सरकार ने कई सारी Chinese ऐप्स को बैन करा था। इसके अलावा सरकार ने कुछ कंपनीज जैसे कि ZTE और हुआवे, ये दो कंपनी है जिसको सर, सरकार ने नॉन ट्रस्टेड पार्टनर्स की लिस्ट में डाला हुआ है, यानी कि ट्रस्टेड पार्टनर्स की लिस्ट में ये नहीं है, और इनसे सरकार जो है 5G इक्विपमेंट्स नहीं खरीदती है। सरकार मतलब यहां पर अलाउ नहीं करती है। अगर मान लीजिए india की कोई कंपनी है, 5G सर्विस india में देना चाहती है, तो वो इन कंपनी से अगर उसको आइटम्स इंपोर्ट करनी है, इक्विपमेंट्स 5G के, तो फिर वो नहीं कर सकता, सरकार की परमिशन लेनी होगी। तो यहां पर हुआवे और ZTE को india ने, भारत ने रिस्ट्रिक्ट पहले से किया हुआ है और 5G में अब आपको इनका रोल भारत में बहुत रेयर ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें यहां पर रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है तो आपको ये लगेगा कि भाई आज से क्या अगर मान लीजिए आपको laptop खरीदना है कुछ, तो क्या आप उसको ऑर्डर नहीं कर सकते? ठीक है, यानी कि यहां पर सवाल उठेगा कि क्या आप अब जो india में मेड इन india होगा या फिर जो फिर सरकार अलाउ करेगी या फिर नॉन Chinese होगा, क्या अब आपको वही खरीदना पड़ेगा? तो ऐसा नहीं है। यहां पर कुछ एग्जेम्पशंस हैं, इसमें आपको बेसिकली देखने को मिलेगा जो इंडिविजुअल बायर्स हैं, इंडिविजुअल बायर्स हैं, अगर वो ऑर्डर करते हैं बाहर से शिपमेंट के थ्रू कुछ आइटम आती है तो उसके लिए कोई लाइसेंस वगैरह की जरूरत नहीं है। हाँ, हालांकि ये हो सकता है कि उनके ऊपर टैक्स वगैरह लगने की वजह से वो इलेक्ट्रॉनिक आइटम आपको महंगी मिल सकती है। उसके अलावा जो भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के सेगमेंट सेक्टर के अंदर इन्वॉल्व जो लोग हैं, इवैल्यूएशन, बेंचमार्किंग, यानी कि जो भी ऐसे काम को करते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर को के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट और उसमें आगे हेल्प करे, इस तरह की अगर फील्ड में कोई व्यक्ति है, कोई कंपनी है, अगर वो 20 अप टू 20 तक आइटम्स इंपोर्ट करती हैं तो भी उनको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आर एन डी के क्षेत्र में जो है उनको ज़रूरत नहीं है, इंडिविजुअल व्यक्ति को ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा कुछ ऐसी मशीनरीज इस्तेमाल होती हैं, कुछ जैसे रिसर्च इंस्टीट्यूशंस में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, कंपनीज के अंदर, manufacturing यूनिट्स में, कि वहाँ पर आपको जो सिस्टम है कंप्यूटर का वो एम्बेडेड एक साथ जुड़ा हुआ आता है मशीन के। तो ऐसे केसेस में भी अगर आपका कैपिटल गुड की कैटेगरी में फॉल करता है ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, तो फिर आप उसको बिना लाइसेंस के आप इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम्पशंस थी। अब यहाँ पर अगर बात करें, कहता है कि भाई सिक्योरिटी कंसर्न्स हमने यहाँ पर ऑलरेडी देख लिए हैं, ठीक है। चलिए, ठीक है। अब यहाँ पर जरूरी हो जाता है ये जानना, अगर बात करें हम, ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें कि india को हमें आत्मनिर्भर बनाना है, तो हमें यह भी देखना होगा कि डिपेंडेंस हमारी कितनी है। और यहाँ सेंटर में हम china को रख के बात करेंगे, क्योंकि china पर भारत सबसे ज्यादा रिलाई करता है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की जहां तक बात है। और अगर ओवरऑल ट्रेड को भी अगर आप देखें तो ओवरऑल ट्रेड में भी china का जो ट्रेड है भारत से, ठीक है, इसके अंदर खासतौर पर इंपोर्ट की अगर बात करें, इंपोर्ट जो है india का china की तरफ से बढ़ चुका है 5 से 15%, यानी कि लगभग 20 साल के अंदर 5% से 15% पे हम आ गए हैं china से इंपोर्ट करने के मामले में। ओवरऑल इंपोर्ट हमारा china से बढ़ा है, और साथ में यहां पर जब इंपोर्ट बढ़ा है तो भारत एक्सपोर्ट कम करता है, इंपोर्ट china से ज्यादा करता है। तो आपको देखने को मिलेगा ट्रेड डेफिसिट भी हमारा एक बहुत अच्छे नंबर पर, इस नंबर को, आंकड़े को याद रखेंगे, एग्जाम में काम आते हैं। 71 बिलियन डॉलर हमारा इस समय ट्रेड डेफिसिट china से चल रहा है। और अगर बात करें यहाँ पे हमने लास्ट 3 साल के अंदर china से कौन-कौन सी आइटम जो इंपोर्ट की है, उनमें इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर सेगमेंट जो है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स कितना रोल प्ले करती हैं। तो अगर आप देखेंगे ये भारत के जो जो मेजर आइटम्स इंपोर्ट करता है china से, उनका आपको यहाँ पर, अ, शेयर दिखेगा, कंट्रीब्यूशन। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको दिखेगा laptop और पाम टॉप, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगा। एक बहुत मेजर चंक पूरे इंपोर्ट का china और india के इंपोर्ट का कंट्रीब्यूट करती है। ज्यादा नहीं तो लगभग 20% के आसपास यहां पर मोटा-मोटा हमें देखने को मिलता है कि यहां से जो भारत इंपोर्ट करता है चीजें, उसमें laptops और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स कितना ज्यादा रोल प्ले करती हैं, ठीक है। तो यहां पर जरूरी है कि हम अपनी सोर्सेज को डाइवर्सिफाई करें, सिर्फ china पे डिपेंडेंट ना रहें। यहां पर इसके अलावा एक और आंकड़ा कहता है कि हमारा जो ओवरऑल पर्सनल computers का जो इंपोर्ट है वो पूरी दुनिया से हमारा बड़ा है, ओवरऑल इंपोर्ट है ये, ये ओवरऑल इंपोर्ट हमारा बढ़ रहा है सभी सोर्सेज से। अकेले china की अगर बात करें तो china से आप देख सकते हैं सभी सोर्सेज में china का कितना शेयर है, और china का शेयर भी लगातार बढ़ा है। अगर ओवरऑल बढ़ा है तो china का शेयर भी लगातार बढ़ा है। इसका मतलब हम लार्जली इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के अंदर china के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं, ठीक है। चलिए, और अगर यहां पर देखें china पे जब हम डिपेंड करते हैं तो china के आसपास और भी कंट्रीज हैं, जैसे कि ताइवान हो गया, हांगकांग हो गया, जापान हो गया, जो कि टेक्नोलॉजी में मास्टर मानी जाती हैं। तो इनकी टेक्नोलॉजी अगर इतनी अच्छी है तो हम इनसे कितना इंपोर्ट करते हैं आप देख सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें फाइनेंशियल ईयर 2022 एंड 23 की, तो यहाँ पर भारत ने 9000 मिलियन डॉलर से ज़्यादा का इलेक्ट्रॉनिक आइटम को यहाँ से इंपोर्ट करा है, जिसके अंदर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको रोल मिलेगा china का, 9446 यहाँ से करा है हमने, और 1442 हांगकांग से, सिंगापुर से 1318 मिलियन डॉलर, और जबकि अकेले हमने china से करा है कितना, 9446। ठीक है, china से 9000 और बाकी सब सबसे एक एक हज़ार, तो बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस है। हमें ज़रूरत है अपने सोर्सेज को डाइवर्सिफाई करने की। और अगर हम बात करें यहाँ पर हमने जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं, अब ज़रूरी होता है सिर्फ रिस्ट्रिक्शन और एक ब्लैंकेट बैन लगा देना, रिस्ट्रिक्ट कर देना सॉल्यूशन नहीं है, आपके पास उसके ऑल्टरनेटिव्स भी अवेलेबल होने चाहिए। और अगर हम बात कर रहे हैं कि भारत जो है ये डोमेस्टिक manufacturing को बूस्ट देगा, तो ज़रूरी है ये जाने कि हमारी डोमेस्टिक manufacturing के क्या हालात हैं, क्या हालचाल हैं उसके, और क्या हमारा कोई ऐसा टारगेट भी है या फिर हमने हवा हवा में डिसीजन ले लिया। तो यहां पर अगर देखेंगे तो भारत ने 2026 तक ये टारगेट लिया हुआ है कि यहां पर electronic manufacturing को हमें बढ़ाना है 300 बिलियन डॉलर तक। 300 बिलियन डॉलर की हमें इंडस्ट्री बनानी है electronic manufacturing की। और इस डेटा को याद रखेंगे, एक एम्बिशियस टारगेट है, एग्जाम से डायरेक्टली लिंक्ड है, कोट करने में काम आएगा। अब यहां पर हमने टारगेट ले रखा है, तो जरूरी है ये जानना कि स्टेटस क्या है भारत में electronic manufacturing का। तो यहां पर अगर आप देखेंगे india इसके हिसाब से, अभी सरकार के जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स हैं उनके हिसाब से india जो है राइट पाथ पे है अपने इस टारगेट को अचीव करने के लिए। और यहां पर अगर बात करें तो electronic manufacturing 2014 में 12 बिलियन डॉलर की थी, जो अब बढ़कर आपको देखने को मिलेगा कि 2021 में 67 बिलियन डॉलर पर पहुंच चुकी है। 67 बिलियन डॉलर की हम इंडस्ट्री बना चुके हैं, 12 बिलियन जो कि 2014 में थी, और यही इंडस्ट्री 2015-16 में लगभग 37 बिलियन डॉलर की थी। ठीक है, यहां पर हम देखते हैं कि manufacturing जो इंडस्ट्री है काफी ज्यादा ग्रो कर रही है फास्ट, तो हमें उम्मीदें हैं इस सेगमेंट से, इस सेक्टर से उम्मीदें हैं कि इसमें हम आत्मनिर्भर बन सकते हैं। इसके अंदर एक और माइलस्टोन india ने अचीव किया था, वो ये कि मोबाइल जो एक्सपोर्ट है भारत का वो पूरी तरह से यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि इसके अंदर एक माइलस्टोन ये कि 10 बिलियन डॉलर का हमने मार्क क्रॉस करा था। तो भारत ने मोबाइल manufacturing में ऑलरेडी अपने आप को एक अच्छी पोजीशन में india रख चुका है। और मोबाइल manufacturing जैसा आप जानते हैं कि india एक्सपोर्ट भी करता है अच्छे लेवल पे मोबाइल, साथ में अब भारत के अंदर आईफोन भी बनने मैन्युफैक्चरिंग होने लगे हैं। आईफोन भी एक टाइम के बाद india से एक्सपोर्ट होंगे और उसके अंदर बढ़ता जाएगा शेयर भारत का। यहाँ पर टारगेट तो ये है सरकार का कि आईफोन पूरी दुनिया में जितने भी, एप्पल पूरी दुनिया में जितने भी अपने आईफोन बनाता है उसके 24 से 25 परसेंट वो भारत में बनने चाहिए।
अब इसका मतलब ये नहीं है कि हम सारे भारत में कंज्यूम करेंगे, जाहिर सी बात है उसको हम एक्सपोर्ट भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भारत के टारगेट्स एम्बिशियस हैं काफी ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को लेकर। अब यहाँ पर हमने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, क्या यहाँ पर डब्ल्यूटीओ का कोई रोल नहीं है? दरअसल ये है एक रिस्ट्रिक्शन, इसको बैन से कंफ्यूज नहीं करेंगे, ये बैन नहीं लगाया है भारत ने, पहली बात ये रिस्ट्रिक्शन लगाई है और भारत में, भारत ने इसमें किसी भी कंट्री को टारगेट नहीं किया है। हम वो बात अलग है, हम china को रिस्पेक्ट में, china के, china को पर्सपेक्टिव में रख के हम ये बात कर रहे हैं इन सारे इफेक्ट्स की, लेकिन भारत सरकार ने किसी भी कंट्री को टारगेट नहीं करा है। सरकार ने ये कहा है जो भी अब इंपोर्ट होगा उस पर हम रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं, लाइसेंस लेना होगा, ठीक है, क्योंकि china सबसे बड़ा प्लेयर है हमारे साथ इस इंडस्ट्री में, हम उससे सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, तो उस पर जाहिर सी बात है china पे इफेक्ट इसके पड़ेंगे और china को इससे नुकसान होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पर पहली बात, ये एक बैन नहीं है, ये एक रिस्ट्रिक्शन है। दूसरी बात, ये किसी कंट्री को टारगेट नहीं कर रहा है, एक देश ने डिसीजन लिया है अपनी सिक्योरिटी कंसर्न्स के लिए, अपने सिक्योरिटी रीजंस के लिए और अपनी सिक्योरिटी के लिए डिसीजन डब्ल्यूटीओ के अकॉर्डिंग लिया जा सकता है। तो किसी कंट्री को हमने टारगेट नहीं करा और ये एक रिस्ट्रिक्शन है। और अगर बात करें electronic manufacturing को बूस्ट करने की, उसके अलावा सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हमने देख लिए, तो electronic manufacturing को बूस्ट करने की जहां तक बात है, सरकार के इसमें क्या सरकार ने स्टेप्स लिए हैं, तो पीएलआई स्कीम आप जानते होंगे, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम सरकार ने चलाई थी, जिसके अंदर electronic manufacturing पर और आईटी हार्डवेयर्स के ऊपर फोकस स्पेशली किया गया है। पीएलआई स्कीम के अंदर इंक्रीमेंटल सेल्स जो होती है उसके ऊपर सरकार इंसेंटिव्स देती है। यहां पर सरकार ने स्कीम चला रखी है, सेमीकंडक्टर के manufacturing के ऊपर भी सरकार ने स्कीम चला रखी है, ताकि भारत के अंदर भी सेमीकंडक्टर की मार्केट डेवलप हो, manufacturing यहां पर हो। और उसके अलावा यहां पर electronic manufacturing क्लस्टर्स बनाने के लिए भी स्कीम बनी हुई है, जहां पर हम इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की manufacturing को बूस्ट देंगे और एक्सपोर्ट फिर हमें बढ़ाना है, ठीक है। चलिए, तो जैसा कि आप मेरे साथ जानते हैं दोस्तों, आप मेरे साथ यहाँ पर स्पेशल क्लास जो होती है फ्री लाइव क्लास unacademy की ऐप पर, इस पर आप मेरे साथ छठी से आठवीं तक की एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, ठीक है, हिस्ट्री की और बहुत डिटेल में। साथ ही में नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास तक की हिस्ट्री की एनसीईआरटी हम unacademy Plus पर पढ़ रहे हैं, जिसमें अभी इलेवेंथ क्लास की ओल्ड एनसीईआरटी मेडिवल हिस्ट्री खत्म होने वाली है, तो ओल्ड एनसीईआरटी हम पढ़ रहे हैं। unacademy का कोई सा भी कोर्स खरीदना हो तो कोड लगाएंगे यहां पर SMKLIVE, ठीक है, SMKLIVE कोड लगाएंगे कोई सा भी कोर्स खरीदना हो। साथ ही में यहाँ पर आपको 12, 18 और 36 महीने के कोर्सेज मिलते हैं unacademy पर, जिसमें एक्सटेंडेड मंथ्स भी आपको देखने को मिलते हैं। और उसके अलावा Aarambh Batch मिलता है, जिसके अंदर वन ऑन वन मेंटोरशिप और टेस्ट सीरीज देखने को मिलती है। कोड याद रखेंगे SMKLIVE। प्रतिज्ञा बैच हिंदी मीडियम के लॉन्च हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कॉलरशिप टेस्ट है 6 अगस्त को 11 बजे, 45 क्वेश्चन एक घंटे में लगा के 90% तक स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। साथ में करंट अफेयर की मैगजीन unacademy लॉन्च कर चुका है, रिवीजन फ्रेंडली तरीके से टेबुलर फॉर्म में आपके रिवीजन को यहाँ पर आसान बनाया जाएगा। ऑफलाइन सेंटर की भी शुरुआत हो चुकी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम के लिए कोड वही रहेगा SMKLIVE, ठीक है। चलिए उसके अलावा बताएंगे जवाब कि भाई manufacturing सेक्टर का भारत की जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है। तो इसका सही जवाब है 17%, जो लेटेस्ट आंकड़े हैं उसके अकॉर्डिंग 17% है और लगभग कई सालों से भारत का manufacturing सेक्टर इतना ही कंट्रीब्यूट करता आ रहा है, ठीक है, जो कि एक चिंता का विषय है। आने, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर 2018 का एक क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट करेंगे, डिजिटल india से जुड़ा हुआ है, आज के ही टॉपिक से लिंक्ड है और पीवाईक्यू है, इसको अटेम्प्ट करेंगे और कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देंगे। मुझसे इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो तो जुड़ सकते हैं, साथ में टेलीग्राम पे जुड़, जुड़ना होगा पीडीएफ के लिए, और मेल कर सकते हैं कोई और भी डाउट हो तो। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।